आज की इस कक्षा में हम दशमलव पाठ के प्रश्नावली छः दशमलव चार के प्रश्नों को हल करने जा रहे हैं। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित को रुपये में बदलिए। ये पैसे में दिए हुए हैं, इन्हें रुपये में बदलना है। आ, पहला, इसका पहला है दस पैसे। दस पैसे को हमें रुपये में बदलना है। तो हम लोग जानते हैं कि एक सौ पैसा बराबर एक रुपया होता है। तो रुपये में बदलने के लिए हम इसे एक सौ से भाग देंगे। ये एक सौ से भाग देंगे तो ये रुपया बनेगा, ये रुपया हो जाएगा। तो ये आ, ये शून्य और ये शून्य कट गया, तो ये हो गया हमारा शून्य दशमलव एक, ये रुपया हो गया। अब ये पच्चीस पैसा है दूसरा दूसरा प्रश्न, तो इसे भी वैसे ही करेंगे, पच्चीस बटा एक सौ। तो इसे हम दशमलव में ऐसे बदल सकते हैं, शून्य दशमलव दो पाँच। ये हमने क्या किया, यहाँ दो शून्य था तो दाहिनी ओर से दो अंक के बाद हमने दशमलव दिया, तो ये हो गया शून्य दशमलव दो पाँच ये रुपये। अब है दो सौ पचास, तो इसे भी हम वैसे ही करेंगे, दो सौ पचास बटा एक सौ। तो ये एक शून्य एक शून्य कट गया, तो ये हो जाएगा हमारा दो दशमलव पाँच, दो दशमलव पाँच रुपये। शून्य एक शून्य है, इसलिए दाहिनी ओर से यहाँ हम आ, एक अंक के दाहिनी ओर से गिनते हुए हम यहाँ पर दशमलव देंगे, तो ये हो गया दो दशमलव पाँच। अब है ये तीन सौ पचहत्तर पैसा, तो ये होगा तीन सौ पचहत्तर बटा एक सौ। तो यहाँ पर दो शून्य है, तो इसलिए हम इधर से दाहिनी ओर से दो अंक के बाद दशमलव देंगे, तो ये हो जाएगा हमारा तीन दशमलव सात पाँच रुपये। यह है एक हजार तीन सौ पंद्रह पैसे, तो यहाँ भी हम वैसे ही करेंगे, एक हजार तीन सौ पंद्रह और ये बटा एक सौ, तो ये हमारा हो जाएगा तेरह दशमलव एक पाँच।
प्रश्न संख्या दो, निम्नलिखित को मीटर में बदलिए। पहला है पाँच सेंटीमीटर। तो हम लोग जानते हैं कि 100 सेंटीमीटर बराबर एक मीटर होता है, अतः मीटर में बदलने के लिए हम इसे 100 से भाग देंगे। आ, तो ये होगा पाँच बटा एक सौ, ये मीटर, अर्थात यहाँ बटा में दो शून्य है तो हम यहाँ से दाहिनी ओर से दो अंक गिनेंगे। ये हमने पाँच लिखा और अब यहाँ से दो अंक गिनेंगे, एक और यहाँ कुछ नहीं है तो एक शून्य देते हैं और ये दशमलव और ये शून्य, ये हो गया हमारा मीटर। सत्रह सेंटीमीटर, इसे भी ठीक उसी तरह से सौ से भाग देंगे तो ये हमारा हो जाएगा शून्य दशमलव एक सात मीटर। अब ये है नौ मीटर पचास सेंटीमीटर, अर्थात नौ मीटर जोड़ पचास सेंटीमीटर, अर्थात नौ मीटर जोड़ पचास बटा सौ। ये एक शून्य एक शून्य कट गया तो ये हो जाएगा हमारा नौ जोड़ शून्य दशमलव पाँच मीटर, अर्थात नौ दशमलव पाँच मीटर। अब ये 175 सेंटीमीटर चौथा प्रश्न, तो इसे भी हम 100 से भाग देंगे, 175 बटा 100, तो ये हमारा हो जाएगा एक दशमलव सात पाँच मीटर। पांचवा, 45 मीटर पाँच सेंटीमीटर, अर्थात पैंतालीस मीटर जोड़ इस सेंटीमीटर को हम मीटर में बदलेंगे तो पाँच बटा एक सौ, अर्थात ये हो गया पैंतालीस जोड़ शून्य दशमलव शून्य पाँच मीटर, अर्थात पैंतालीस दशमलव शून्य पाँच मीटर। प्रश्न संख्या तीन, निम्नलिखित को दशमलव का प्रयोग कर सेंटीमीटर में बदलिए। सात मिलीमीटर, इसे हमें सेंटीमीटर में बदलना है। तो हम लोग जानते हैं कि 10 मिलीमीटर बराबर एक सेंटीमीटर होता है, तो इसलिए इसे सेंटीमीटर में बदलने के लिए हम दस से भाग देंगे, तो ये सात बटा दस ये होगा सेंटीमीटर।
सात बटा दस को हम लिखेंगे शून्य दशमलव सात सेंटीमीटर। चालीस मिलीमीटर इसको भी वैसा ही करेंगे, चालीस बटा दस सेंटीमीटर। तो ये शून्य और ये शून्य कट गया तो बच गया चार, तो ये हो गया चार सेंटीमीटर। अब तीसरा नंबर है एक सौ पैंसठ मिलीमीटर, तो इसे भी हम दस से भाग देंगे तो ये हमारा हो जाएगा सोलह दशमलव पाँच सेंटीमीटर। चौथा नंबर है दो सेंटीमीटर पाँच मिली, मिलीमीटर, तो दो सेंटीमीटर जोड़ पाँच मिलीमीटर को हम बदलेंगे आ, सेंटीमीटर में, तो ये हो जाएगा पाँच बटा दस सेंटीमीटर, अर्थात दो जोड़ पाँच बटा दस को लिखेंगे हम शून्य दशमलव पाँच ये सेंटीमीटर, तो ये हो जाएगा दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर। पांचवा है सतासी मिली मिलीमीटर, तो ये हो जाएगा सत्तासी बटा दस सेंटीमीटर, अर्थात आठ दशमलव सात सेंटीमीटर। प्रश्न संख्या चार, निम्नलिखित को किलोमीटर में व्यक्त कीजिए। पहला है नौ मीटर, तो हम जानते हैं कि एक हजार मीटर बराबर एक किलोमीटर, अर्थात इसे हमें एक हजार से भाग देना होगा, तो ये होगा नौ बटा एक हजार, ये हो गया किलोमीटर, अर्थात ये होगा हमारा शून्य दशमलव शून्य शून्य नौ किलोमीटर। दूसरा है 250 मीटर, इसे भी हम 1000 से भाग देंगे, 250 बटा एक हजार किलोमीटर। तो ये शून्य और ये शून्य कट गया, तो हमारा बच गया शून्य दशमलव दो पाँच किलोमीटर। अब ये तीसरा है हमारा तेरह सौ चौरासी, यानी एक हज़ार तीन सौ चौरासी, तो इसे भी एक हज़ार से हम भाग देते हैं, तो ये हो जाएगा एक दशमलव तीन आठ चार किलोमीटर। चौथा है पाँच किलोमीटर और ये है 850 मीटर, तो 850 मीटर को हम 1000 से भाग देके किलोमीटर में बदलेंगे, 850 बटा एक हजार, किलोमीटर। तो ये शून्य और ये शून्य कट गया। अब यहाँ हो गया ये पाँच जोड़ पचासी बटा एक सौ यानी शून्य दशमलव आठ पाँच किलोमीटर, अर्थात ये हो गया पाँच दशमलव आठ पाँच किलोमीटर। पांचवा नंबर है सत्ताईस किलोमीटर पचहत्तर मीटर। तो ये होगा सत्ताईस किलोमीटर जोड़ पचहत्तर मीटर को किलोमीटर में बदलेंगे तो एक हज़ार से भाग देंगे, पचहत्तर बटा एक हज़ार किलोमीटर। तो ये हो गया हमारा सत्ताईस जोड़ ये हो जाएगा शून्य दशमलव शून्य सात पाँच, ये इतना किलोमीटर, अर्थात ये हो गया सत्ताईस दशमलव शून्य सात पाँच किलोमीटर। प्रश्न संख्या पाँच, निम्नलिखित को किलोग्राम में लिखिए। पहला है पाँच ग्राम, इसे हमें किलोग्राम में बदलना है। तो हम लोग जानते हैं कि एक हज़ार ग्राम बराबर एक किलोग्राम होता है, तो इसलिए ग्राम को किलोग्राम में बदलने के लिए हम इस पाँच ग्राम को एक हज़ार से भाग देंगे। तो आइए करते हैं, पाँच बटा एक हज़ार, ये हो गया किलोग्राम, अर्थात ये होगा शून्य दशमलव शून्य शून्य पाँच किलोग्राम। अब 150 ग्राम, इसे भी हम 1000 से भाग देंगे, 150 बटा एक हज़ार किलोग्राम। तो ये शून्य और ये शून्य कट गया, तो ये हो जाएगा शून्य दशमलव एक पाँच किलोग्राम। अब यह है चार हज़ार पाँच सौ पाँच ग्राम, तो इसे भी वैसे ही करते हैं, चार पाँच शून्य पाँच बटा एक हज़ार किलोग्राम। तो ये हो जाएगा चार दशमलव पाँच शून्य पाँच किलो ग्राम। अब है ये नौ किलोग्राम पचहत्तर ग्राम, तो इसे हम इस तरह से लिखेंगे, नौ किलोग्राम जोड़ ये पचहत्तर ग्राम को हम किलोग्राम में बदलेंगे एक हज़ार से भाग देकर, किलोग्राम। तो ये हो गया नौ जोड़ शून्य दशमलव शून्य सात पाँच किलोग्राम, अर्थात नौ दशमलव शून्य सात पाँच किलोग्राम। यहाँ है पैंसठ किलोग्राम चार सौ पचास ग्राम। तो फिर इसी तरह से हम लिखेंगे इसे भी, पैंसठ किलोग्राम जोड़ चार सौ पचास बटा एक हज़ार किलोग्राम। तो ये हो जाएगा पैंसठ जोड़ शून्य दशमलव चार पाँच शून्य किलोग्राम, अर्थात पैंसठ दशमलव चार पाँच शून्य किलोग्राम।